नमस्कार, मैं हूं अंकुर तिवारी और आप देख रहे हैं इस समय यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग। दोस्तों, बहुत बड़ी जानकारी आप सभी के लिए, जितने भी वैक्सीनेटर सहायक हैं। जी हाँ दोस्तों, पशुपालन विभाग के वैक्सीनेटर सहायकों ने, जैसा आप सभी जानते हैं कि कल बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन किया, लेकिन इस धरने प्रदर्शन में के बाद में जो है कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं कि न्यूज़पेपर में क्या छपा है और इसको देख करके सभी के जो है जहन में सनसनी फैल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, पशुपालन वैक्सीनेटरों को हिरासत में लिया गया। दोस्तों आइए पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं और सुनाते हैं पूरी बातें आपको लास्ट तक। जैसा कि आप सभी को मैं बता दूं कि अपनी मांगों को पूरा कराने के लिए वैक्सीनेटर सहायकों ने कल जो है धरना प्रदर्शन किया था लखनऊ में, और उसी के बारे में देख सकते हैं आप, लखनऊ से छपी हुई खबर आप देख सकते हैं। और इसको कई पेपर वालों ने छापा है, कई न्यूज़पेपरों ने अपने अपने तरीके से इसको छापा। और मैं इस न्यूज़पेपर की कटिंग को आइए पढ़ के सुनाता हूँ आपको पूरी जानकारी क्या है। और ये बिल्कुल एकदम रियल न्यूज़ है, अगर आप देखना चाहें तो पूरा वीडियो देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सरकारी कर्मचारियों को समान वेतन की मांग को लेकर बुधवार को मुख्यमंत्री भवन का दौरा करने जा रहे पशुपालन विभाग के वैक्सीनेटर व सहायकों को पुलिस ने बंदरबाग में के पास रोक लिया। कुछ देर तक चली नारेबाजी के बाद पुलिस प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लेकर उनको बसों में लाद कर इको गार्डन में छोड़ दिया। वेतन बढ़ोतरी की मांग को लेकर बुधवार को काफी संख्या में पशुपालन विभाग के वैक्सीनेटर इको गार्डन में एकत्रित हुए। कुछ लोग हजरतगंज पहुंच रहे थे और वहां से मुख्यमंत्री आवास की ओर प्रस्थान कर रहे थे। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को बंदर बंदरिया बाग के पास रोक लिया और वैक्सीनेटरों ने नारेबाजी शुरू कर दी। प्रदर्शन में शामिल पवन कुमार ने बताया कि राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम के तहत वैक्सीनेटर व सहायक के छियासी हजार कर्मियों का चयन ग्राम पंचायत स्तर पर किया गया था। उन्होंने मानदेय बढ़ाने और इसको सरकारी कर्मचारी के बराबर दर्जा देने की मांग की। इस मौके पर प्रकाश शर्मा, फिरोज खान, अफरोज खान, अभिषेक राय एवं बहुत सारे जो है वैक्सीनेटर सहायक वहां पर मौजूद थे। दोस्तों, आप लोगों को मैं बता दूं कि वैक्सीनेटर सहायकों की मांगे जो है वो बिल्कुल ज़्यादा उचित हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि जिस प्रकार से महंगाई बढ़ती जा रही है और इस समय तेल दो सौ रुपये को क्रॉस कर रहा है और दाल जो है वो डेढ़ सौ रुपये पहुंच रही है। ऐसी स्थिति में वैक्सीनेटर सहायकों के पास में और कोई जरिया नहीं बचता है और वो अपना जो है सब कुछ इसी में समय नष्ट करते हैं। उसके बाद भी उनको इतना नहीं मिलता कि वो एक टाइम का खाना जुटा सकें। इसलिए वैक्सीनेटर सहायकों ने ये प्रदर्शन अभी भी जारी रखा है। मिलते हैं अगले वीडियो में।